दोस्तो मा आज आपके साँ सियर करी हूँ दाल मखनी की रेस्पी दाल मखनी मनाने के लिए मैंने लिये 200 ग्राम राजमा 1500 ग्राम उड़त की साबुत दाल मैंने लगभग 5-6 गंते पानी में विवो के रखे अब मैं इनको कोकर में डालके अच्छे से बॉइल कर लूँगी दोस्तो दाल मैंने कोकर में चड़ा दिये और मैं इसमें डाल दूँगी आधा चमज नमक इसमें डाल दूँगी मैं दो चुटकी खाने वाला सोडा जिसे कम सीठी में गल जाएगा दोस्तो दाल मकनी का पेष्ट बनाने के लिए मैंने लिये 4 चोटी से प्याज एक टमाटर और कुछ लहजन की कलिया और अध्रक इसको में जार में डाल लूँगी कट करके सब जार में डाल दिया है दोस्तो पेष्ट तहीं आर हो गया मेरा और दोस्तों यहां पर मेरे डाल भी अच्छी तरह बॉइल हो चुकी है देख सकते हो आप यह दोस्तों यहां पर मैंने गैस पर रगदी कड़ाई और कड़ाई में डाल दिया है तील तेल मेरा अच्छे से गरम हो गया अब मैं इसमें डाल दूँगी छोटी चमत जीरा और डाल दूँगी तेज पत्ता दोस्तों आप डाल दिया है मैंने इसमें पेस्ट पेस्ट को हम अच्छी तरह भूंदेंगे दोस्तों मैंने डाल दिया है इसमें थोड़ा सी कस्टूरी में चीर दोस्तों पेस्ट मेरा भूंगिया है देखो इसमें तेल छोट दिया है अब मैं इसमें एट कर दूँगी दो बड़े चमत मलाई दोस्तों यह एकदम फ्रेस मलाई है दोस्तों अब एट करूंगी मैं इसमें पूटी हुई दाल चीरनी दोस्तों मैंने इसमें डाल दिया है एक छोटा चमत फल्दी पाउडर एक छोटा चमत धन्या पाउडर एक छोटा चमत दाल मिर्च पाउडर और हीम दोस्तो मसाला मेरा एकदम तयार है अब मैं इसमें डाल दूँगी दाल दोस्तो मैंने इसमें एट कर दी है दाल एकदम होटल जैसी रेश्वी बन के तयार है दोस्तो अब डाल दिया है मैंने इसमें मक्षन मेरी डाल मक्षनी एकदम रेडी है बनके दोस्तो आपको वीडियो पसना है तो वीडियो को लाइक एंड सियर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना कर देना